साथियों नमस्कार, मैं Pratik Chaudhari advocate Chaudhari legal associate से आपका स्वागत करता हूं, आपका वेलकम करता हूं। आज हम बात करेंगे Right to information रूल्स 2006 पे, जो कि सन 2006 में आरटीआई के लागू होने के बाद लागू किया गया। इसमें आपकी फ़ीस की जो कॉस्टिंग थी, आपको कैसे फ़ीस देनी है, कैसे तय होगा कि कितने पेज हैं, कितना रुपया उसके आपको आरटीआई के शुल्क के रूप में चुकाना है, कैसे तय होगा कि आपको कितने रुपये आरटीआई में कहाँ पर फ़ीस के रूप में देने हैं। इसके लिए आरटीआई रूल्स 2006 बनाया गया। इसको हम आपसे डिस्कस करेंगे आज कि आपको किन चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है और कॉस्टिंग कैसे तय होती है और कॉस्टिंग कैसे निकाली जाती है सूचना अधिकार में, इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे, बातचीत करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे व्यूवर्स हैं, नए और पुराने दोनों व्यूवर्स से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप लोग हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम आईडी को भी सब्सक्राइब और फॉलो कर लें। एड्रेस सेम है, Chaudhari legal associate, आप लोग सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। फॉलो करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को आप लोग जो है स्किप ना करें, आगे पीछे करके ना देखें। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, आपके बहुत काम आने वाला है। तो आइए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो शुरू करते हैं। आरटीआई रूल्स 2006 जो है, सूचना अधिकार अधिनियम, right to information act rules 2006 की मैं बात कर रहा हूँ। इसमें ये बताया गया कि आपकी जो फीस है आरटीआई की वो कैसे तय होगी, कौन तय करेगा, किस हिसाब से उसके चार्जेस होंगे। ऐसा नहीं है कि आरटीआई में आप मनमाना शुल्क वसूल कर सकते हैं। आरटीआई में आप मनमाना शुल्क नहीं ले सकते हैं, शुल्क की लिमिट्स दी गई हैं, लिमिट्स के अनुसार ही आप लोग शुल्क ले पाएंगे। तो इसकी सबसे इंपॉर्टेंट जो धारा है सेक्शन फाइव, सेक्शन फाइव जो है वो फीस के बारे में बताती है कि फ़ीस क्या होगी। सेक्शन फाइव का सब सेक्शन वन का क्लॉज ए ये बताता है कि आरटीआई जो सूचनाएं जो होंगी उनमें जो सूचनाएं आपको मिलेंगी वो ए फोर और ए थ्री साइज़ के पेपर पे आपको मिलेंगी। आप साइज़ जाके देख सकते हैं, आप फोटोकॉपी की दुकान से जाके पूछ सकते हैं, आप बाज़ार में जाके पूछ सकते हैं। ए फोर साइज़ वैसे मैक्सिमम लोग जानते हैं, ए फोर जब हम नॉर्मल फोटोकॉपी कराते हैं वो ए फोर होता है, ए थ्री भी उसके लमसम ही एक कागज़ होता है। तो ए फोर और ए थ्री इसमें बताया गया इस रूल्स में। ए फोर और ए थ्री पे वो सूचनाएं आपको उपलब्ध कराएंगे और इसके लिए आपसे प्रति पेज प्रति पन्ना दो रुपया चार्ज करेंगे। जितनी आपकी सूचनाएं होंगी पेज के हिसाब से आप मल्टीप्लाई कर लें, दो रुपया प्रति पेज के हिसाब से जो आपकी सूचनाएं होंगी वो आपको उपलब्ध कराई जाएंगी। फाइव क्लॉज वन का सब सब क्लॉज जो है डी, जिसको घा बोलेंगे हिंदी में, वो इस बात की आपको अनुमति देता है कि आप अपनी जो भी सूचना अधिकार में जो भी आपकी सूचनाएं, जो पत्रावलियां हैं, उनका आप संबंधित विभाग में जाकर के मुआयना कर सकते हैं, निरीक्षण कर सकते हैं। कई बार विभाग आपको लेटर जारी करके बुलाते हैं कि आप आइए, विभाग में आप आइए और आप अपनी पत्रावली का अनुमोदन कीजिए, निरीक्षण कीजिए और हमें बताइए आपको कौन सी सूचनाएं आपको लेनी है, क्योंकि आपने स्पेसिफिक नहीं लिखा है। आप बताइए कि आपको कौन सी सूचनाएं लेनी है।
तो सेक्शन सब क्लॉज डी में फाइव वन सब क्लॉज डी में इस बारे में बताया गया। इसके लिए बताया गया कि प्रथम घंटा जो होगा उसके लिए आपको दस रुपये चार्ज किए जाएंगे। पत्रावली आप कार्यालय पहुंचिए, जो जहां से आपने आरटीआई का आवेदन जिस कार्यालय को आपने दिया है वहां पहुंचिए आप, उनको बताइए कि मैं निरीक्षण करने के लिए आया हूं। आप अलग से उसके लिए एप्लीकेशन लेकर भी जा सकते हैं बाई हैंड कि मुझे पत्रावली का निरीक्षण करना है आरटीआई में, और उसके लिए आप दस रुपये जमा कीजिए पहले घंटे के लिए, और इसके बाद आपके पाँच रुपये लगेंगे उसके बाद आने वाले प्रत्येक घंटे के लिए। और आपने पंद्रह मिनट का भी एक घंटे के बाद अगर निरीक्षण किया है तो पंद्रह मिनट का भी चार्ज आपका पाँच रुपया होगा, और एक घंटा भी निरीक्षण किया है पहले घंटे के बाद तो उसका चार्ज भी आपका पाँच रुपया होगा। यानी प्रथम घंटे के लिए आपको दस रुपये चार्ज करना है, उसके बाद जो सेकंड घंटे होंगे, थर्ड या फोर्थ या जो भी होंगे, उनके लिए आपको पाँच रुपये प्रति घंटे के हिसाब से आपको फीस चुकानी है। इसमें जो सबसे जो अलग सबसे स्पेशल जो इसमें बात आती है वो सेक्शन सिक्स है। सेक्शन सिक्स का सब सेक्शन जो ए है वो आपको बताता है कि आपकी सूचनाएं, यदि आप अपनी सूचनाएं फ्लॉपी या डिस्क ट्रैक में या आजकल सीडी ड्राइव या डीवीडी ड्राइव चलते हैं, डीवीडी, उनमें आप लोग लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको विभाग को पचास रुपये का शुल्क जमा करना होगा। संबंधित विभाग आपकी फ्लॉपी, आपकी डिस्क ट्रैक, आपकी डीवीडी, आपकी सीडी में उन संबंधित जो प्रपत्र होंगे उनकी एक कॉपी बना करके डाल देंगे। इसके लिए यहाँ पर शुल्क पहले ही निर्धारित कर दिया गया है। एक फ्लॉपी, एक सीडी, एक डीवीडी का जो शुल्क होगा या एक पेन ड्राइव का जो शुल्क होगा वो केवल पचास रुपये होगा, उससे ऊपर वो शुल्क आपसे नहीं ले सकते हैं। तो ये आपके लिए बड़ी महत्वपूर्ण आपके लिए सूचनाएं हैं, बहुत महत्वपूर्ण आपके लिए जानकारी है, इसको आप संभाल करके रखें। दूसरा, इसमें सबसे जो लास्ट में एक सेक्शन आता है, इसमें सेक्शन सेवन, सेक्शन सेवन आपको बताता है कि मानचित्र, रेखाचित्र आदि मामले में श्रम और सामग्री में लगाए जाने में अपेक्षित लागत के आधार पर प्रत्येक मामले में संबंधित शुल्क लोक अधिकारी द्वारा नियत किया जाएगा। इस बात को भी आप याद रखें। आप मानचित्र या रेखाचित्र के मामले में, श्रम संबंधी मामले में जो लागत होगी, जो शुल्क होगा, वो जो, जो सक्षम, जो संबंधित जनसूचना अधिकारी होंगे उनके द्वारा वो लगाया जाएगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, वो शुल्क जो लगाएंगे, वो शुल्क जो भी लगाएंगे वो सेक्शन फाइव के सब सेक्शन वन के सब सेक्शन डी से अधिक नहीं लगा सकते हैं। सेक्शन यानी कि फिर लौट के वहीं आ गए हम कि वो शुल्क जो होगा एक घंटे, प्रथम घंटे का दस रुपये होगा, उसके बाद आने वाले प्रत्येक घंटे का पाँच रुपया होगा। तो ये शुल्क नियमावली आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। शुल्क कैसे तय होता है, आप संबंधित जो आपने सूचनाएं मांगी हैं, अगर आपकी सूचनाएं, कभी-कभी ये होता है कि आपको जनसूचना अधिकारी का पत्र प्राप्त हुआ और उसने लिखा कि आपकी मांगी गई सूचनाओं का शुल्क सोलह हज़ार रुपया है, बाईस हज़ार रुपया है, चालीस हज़ार रुपया है। कई बार होता है, मुझे पत्र मिलते हैं, मुझे मैसेज मिलते हैं कि सर जनसूचना अधिकारी ने लिखा है कि आपकी मांगी गई सूचनाएं चालीस हज़ार रुपये की हैं, अपना शुल्क जमा करें। ऐसी कंडीशन में मैं क्या करूं? तो मैं आपको बता दूं, ऐसी कंडीशन में आप संबंधित कार्यालय जाइए, पत्रावली का दस रुपया देके निरीक्षण कीजिए।
संबंधित अधिकारी को पचास रुपये की फ़ीस जमा करिए आप और उसको अपनी पेन ड्राइव, सीडी या डीवीडी जो भी है उसे उपलब्ध कराइए फ्लॉपी, और उसको बोलिए कि सारी जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो इसमें डाल दें, मुझे प्रिंट आउट नहीं चाहिए, मैं प्रिंट आउट अपना निकलवा लूँगा। तो आपको केवल पचास रुपये में वो सारी सूचनाएं आपकी पेन ड्राइव, सीडी या डीवीडी में डाल करके वो देंगे। इसको करने के लिए वो बाध्य हैं Right to information सूचना अधिकार अधिकार अधिनियम रूल्स 2006 के अंतर्गत। तो आज के वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपकी समझ में आया होगा। आपके कमेंट्स आमंत्रित करता हूँ, मुझे लिखिए मेरे अपने सवाल और हम देंगे आपको जवाब। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए Chaudhari legal associates पर। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, जय भीम।